Good morning students, LAKSHYA में आप सभी का स्वागत है। मैं भी आप लोगों को physics two, applied physics two, जो फर्स्ट सेमेस्टर GROUP B के लिए है और सेकंड सेमेस्टर GROUP A के लिए है, दोनों के लिए है। अ, इसमें मैं मॉडर्न फिजिक्स जो यूनिट नंबर सात है, इसमें मैंने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दे रहे हैं। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर मैंने लिखा है। अब मैं वीडियो के दौरान ये बताऊंगा कि कौन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और किस क्वेश्चन को आप थोड़ा सा ठीक ठाक पढ़ेंगे, लेकिन ऐसा कहीं नहीं है कि मैं ऐसा बोलूँगा कि क्वेश्चन नहीं पढ़िए। मैंने यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ज़रूर लिखे हैं, मैंने लिखा है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। तो यानी सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, किसी भी चैप्टर के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन मेरे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन कौन-कौन से होंगे वो आपको वीडियो देखने के दौरान आपको पता चल जाएगा। मेरा कहना यह है कि मैंने चैप्टर वाइज करके दो तीन टॉपिक्स इसमें हैं मॉडर्न फिजिक्स में। एक है लेज़र, उस पर कुछ, कुछ क्वेश्चंस है, फिर दूसरा है ऑप्टिकल फाइबर और तीसरा है नैनो टेक्नोलॉजी। तो मैंने कुल मिला करके मॉडर्न फिजिक्स के यूनिट नंबर सात से चौदह क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं और ये चौदह क्वेश्चन मैक्सिमम क्वेश्चन है। हमको पूरी उम्मीद है कि यदि आप ये चौदह क्वेश्चन याद कर लेते हैं तो इसमें से सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। लेकिन ये भी क्वेश्चन है कि सर आप जब सारे क्वेश्चन याद करने बोलेंगे ही तो हम गेस क्वेश्चन क्या पढ़ेंगे। पहला तो जो मेहनत करने वाले बच्चे होते हैं वो चौदह के चौदह पढ़ेंगे, साफ-साफ मैं बोल रहा हूँ। जो थोड़ा कम मेहनत करने वाले शॉर्टकट तरीके से भागना चाहेंगे उनके लिए वीडियो देखना होगा कि मैं किन किन क्वेश्चनों पे डबल टिक लगा रहा हूँ या किन किन क्वेश्चनों पे वी वी आई लिख रहा हूँ, उन क्वेश्चन को ज़्यादा ध्यान दें। हाँ, इसको बताने से पहले मैं हिदायत दे देना चाहता हूँ। मैं अपने बारह तेरह साल के टीचिंग एक्सपीरियंस के आधार पर ही मैं आपको ये क्वेश्चंस का वी वी आई बता रहा हूँ। मैं कोई भगवान नहीं हूँ, नहीं मैं आगे का भविष्य जानता हूँ कि मैं यही क्वेश्चन आएगा। सिर्फ मैं अपने एक्सपीरियंस के आधार पे आपको कौन सा क्वेश्चन ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा वो बता रहा हूँ। हो सकता है मेरे क्वेश्चंस एग्ज़ाम में नहीं आए, ऐसा नहीं है, इतना तो नहीं होगा, लेकिन ऐसा हो सकता है, ठीक है। लेकिन ध्यान रहे, मैं अपने पूरे अपने जो एक्सपीरियंस है, मेरा जो अनुभव है, उसका पूरा उपयोग करूंगा और अभी तक फेल नहीं हुआ है। कोशिश यही रहेगी कि मेरा अनुभव जो कहता है उसके अनुसार से मैं अपने अनुभव पे खरा उतरूं और एक एक चीज़ों जो, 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 जो मैं आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताऊं वो एग्जाम में रहे, ठीक। लेकिन ध्यान से वीडियो को देखते जाइए, आपको पता चल जाएगा कि किस क्वेश्चन पे मैं ज़्यादा जोर दे रहा हूँ, उसी क्वेश्चन को आप ज़्यादा अच्छे से पढ़ेंगे। लेकिन अगर एक अच्छे स्टूडेंट कहते हैं तो मैं कहूँगा सारे क्वेश्चनों को टच ज़रूर कीजिए, टच ज़रूर कीजिए, ठीक है। और जिन क्वेश्चनों पे मैं जोर दूं उसको अच्छा से याद करके जाइए। चलिए हम लोग बात करते हैं।
मॉडर्न फिजिक्स के तीन टॉपिक्स हम लोग को पढ़ने हैं। एक का नाम है लेज़र, तो मैं लेज़र पे सबसे पहले टॉपिक क्वेश्चन बनाया। पहला से लेकर के सात नंबर तक आपका लेज़र, लेज़र का क्वेश्चन है, ठीक। इसमें सबसे पहले स्टिमुलेटेड स्पॉन्टेनियस इमिशन, आप कुछ भी हो जाए पहला क्वेश्चन वीवीआई मैंने लगा दिया, ये पहला क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। एग्जाम में इसमें दो तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है, या तो पूछेगा explain stimulated and spontaneous emission, या, या घुमा के क्वेश्चन पूछ सकता है write the difference between stimulated and spontaneous emission, ठीक है, write the difference between stimulated and spontaneous emission, ठीक है, डिफरेंस भी आ सकता है। अब आप बोलेंगे सर आपने तो डिफरेंस लिखा नहीं था, तो भाई अगर आप स्टिमुलेटेड और स्पॉन्टेनियस को समझ रहे हैं तो स्पॉन्टेनियस को एक साइड और स्टिमुलेटेड को एक साइड लिख दीजिएगा तो दोनों के बीच में डिफरेंस बन जाएगा। और ये क्वेश्चन बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, correct. Write the properties of laser, ठीक है, एक बार पढ़ लीजिएगा। चार क्वेश्चन, चार पांच प्रॉपर्टीज होते हैं, मैंने लेक्चर में पढ़ाया है, तो चार पांच प्रॉपर्टीज होते हैं, ठीक ठाक क्वेश्चन है, छोड़ना नहीं है, पढ़ लेना है, बट मेरे अनुसार से एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आइए एक्सप्लेन द पॉपुलेशन इन्वर्सन, पढ़ लेना है, पॉपुलेशन इन्वर्सन आ सकता है, ठीक है। Explain the pumping and its method, इसको भी पढ़ लेना है। यानी इन तीनों क्वेश्चनों को आपको पढ़ लेना है, क्योंकि इन तीनों में बहुत दम नहीं, खासकर इन दोनों में तो कोई दम नहीं है, इसलिए इन तीनों को पढ़ लेना है। दम किस में है? Explain the working of helium neon laser and ruby laser, ये मस्ट है, ये दोनों क्वेश्चन में से कोई एक रहेगा। एक और पढ़ना है सेमीकंडक्टर, मेरे को मालूम है सेमीकंडक्टर नहीं आएगा आपको एग्जाम में, आपको आएगा या तो हीलियम नियॉन या तो रूबी लेजर का वर्किंग आएगा। अब दोनों में से कोई एक आएगा। अब, अब बोलिएगा सर कौन आएगा ये बता दीजिए, तो मेरे को मालूम नहीं है, इसलिए इसको भी वी वी आई लगाइए और इसको भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के कैटेगरी में ले आइए। Write the application of laser, ये भी वी वी आई है, इसको भी वी वी आई लगाइए। इसका मतलब मैंने लेजर से तीन क्वेश्चन को वी वी आई लगाया, बस बाकी सारे क्वेश्चंस पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये तीन क्वेश्चंस जो मैंने आपके वी वी आई लगे, लगाया, ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, इसको तो याद करके ही जाना है और साथ में इन तीनों क्वेश्चनों को पढ़ लेना है, ठीक है। पढ़ लेना है का मतलब मेरे को नॉलेज में होना चाहिए, ठीक। मैं अपने गेस्ट क्वेश्चन के कैटेगरी में नहीं रख रहा हूँ, ठीक है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के कैटेगरी में है, ठीक है। अच्छे स्टूडेंट की तरह एक बार जरूर इन सबको लुकआउट कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। वो देखना वाला, लड़ाई वाला देखना का बात नहीं कर रहे हैं, देखने का मतलब होता है कि भाई पढ़ लीजिएगा। आइए अब आते हैं ऑप्टिकल फाइबर। यहाँ से लेकर यानी आठ नंबर से लेकर ग्यारह नंबर तक ऑप्टिकल फाइबर का क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखिए इसमें कौन-कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। Explain the different layer of optical fibre cable, ठीक है, लेयर्स, ऑप्टिकल फाइबर्स के कौन-कौन से लेयर्स होंगे, हमको लगता है कि ये एग्जाम में नहीं आएगा, बट आप पढ़ लीजिएगा। ऑप्टिकल फाइबर्स के कौन-कौन से लेयर्स होते हैं, मैंने वीडियो लेक्चर्स में बहुत अच्छे से फोटो बनाया है, उसके ऊपर कितने जैकेट्स होते हैं, कितने लेयर्स होते हैं, सारे मैंने बताए हैं, तो इसको आप पढ़ लेंगे, इंपॉर्टेंट मेरे अनुसार से नहीं है। हाँ, 9 नंबर, अरे भाई बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, find the expression for acceptance angle and numerical aperture for optical fibre. लिखना चाहते हैं लिख, लिख सकते हैं, for optical, optical fibre, optical fibre ही है, तो ऑप्टिकल फाइबर के लिए न्यूमेरिकल अपर्चर और एक्सेप्टेंस एंगल का जो मैंने एक्सप्रेशन कैलकुलेट कराया है उसको गेट बाय हार्ट कर लीजिए, वो आएगा ही, यानी कि 9 नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, explain the types of optical fibre, explain the types of optical fibre और explain the application of optical fibre. Application और 9 और 10 वो मैं इंपॉर्टेंट मान के चल रहा हूँ, ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, टाइप्स मैंने आपको अलग-अलग टाइप्स करके बताया है, एक है single mode fibre, multi mode fibre, step index fibre, graded index fibre. ठीक है, तो अलग-अलग करके मैंने बताया है और सबको समझाया भी है। Explain the application of optical fibre, optical fibre का उपयोग हम अपने लाइफ में कहाँ-कहाँ करते हैं इसको भी पढ़ना है। ठीक है, ऑप्टिकल फाइबर का एप्लीकेशंस, चलिए ठीक है, ऑप्टिकल फाइबर का एप्लीकेशन। अब आते हैं तीसरा टॉपिक जो आपके पास है, इस टॉपिक का नाम है नैनो टेक्नोलॉजी। मैंने नैनो टेक्नोलॉजी में मात्र 3 क्वेश्चन बनाए हैं। ठीक है, what is the nano technology and nano science, right application. मैं वीवीआई लगा रहा हूँ इस क्वेश्चन को, यानी कि अगर एग्जाम में आया तो यही क्वेश्चन आएगा। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन आएगा what is the nano scale and its properties, इसको भी वीवीआई लगाना है। बट तीसरा question what is nano particle and nano material, हमको लगता है ये क्वेश्चन नहीं देगा, लेकिन हम लोग इसको भी लुकआउट कर लेंगे, मतलब दे, मतलब देख लेंगे, सॉरी देख लेंगे। तो इसका मतलब ये चौथा 14 नंबर क्वेश्चन देखना है, मतलब सिर्फ देख लेना है। ये दोनों क्वेश्चन बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। तो इस तरीके से आपके पास, ठीक है, यूनिट नंबर 7 के 3 जो पार्ट थे, एक का नाम है लेज़र, एक का नाम है ऑप्टिकल फाइबर और एक का नाम है, अ, nano technology and nano science. इन तीनों पर आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का लिस्ट आ गया। अच्छे से इसको देखिए, समझिए और इस पे जो भी आपको दिक्कत होती है हमसे डिस्कशन कीजिए। ठीक है, मैं यूनिट बाय यूनिट ले रहा हूँ। मैं अभी लिखा हूँ 4, 6 और 7। कंटिन्यू वीडियो 4, 6, 7 का, 7 का जाएगा, तो अभी यूनिट नंबर 7 का है। ठीक है, अभी, अ, जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा, छोटा-छोटा वीडियो है, अलग-अलग आप वीडियो देख लेंगे। ठीक है, और जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें यूनिट नंबर 6 की, अ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे और उसके बाद वाले यूनिट में 4, चौथे नंबर यूनिट का। तो सर और बाकी यूनिट वो भी बन जाएगा, आप कंटिन्यूटी में रहिए। ठीक है, कंटिन्यूटी में रहिए। मैं सभी यूनिट्स के, अ, क्वेश्चंस के बनाऊंगा, क्योंकि मेरे साथ इब्रार सर भी रहते हैं, तो वो भी कुछ क्वेश्चंस देंगे, अभी दिए नहीं है, देंगे। तो जो क्वेश्चन देंगे तो मैं उस क्वेश्चन को भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के कैटेगरी में लेके आ जाऊँगा। ठीक है, तो मैं अभी, अ, यूनिट नंबर 7 जो मेरा टॉपिक था उस पर मैंने आपको इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन दिया।
ठीक है, तो जहां भी वीवीआई मैं लगा देता हूं, ठीक है, वीवीआई लगा देता हूं या डबल टिक कर देता हूं, आप उसको एकदम बहुत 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 इंपॉर्टेंट समझिए, उसको पढ़ना ही है, ठीक है। और मैंने जिसको छोड़ा इसका मतलब है चलो ठीक है, हम पढ़ेंगे, पढ़ने के दौरान हम पढ़ लेंगे, लेकिन ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, हमको बहुत ज़्यादा जोर नहीं देना है, ठीक है, उस पर हाँ याद नहीं हो रहा है तो चलो उसको छोड़ सकते हैं हम, ठीक है, लेकिन एकदम ही छोड़ देना ये बेवकूफ़ी होगा, क्योंकि मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में रखा है। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, मैं अपने एक्सपीरियंस के आधार पर बताया, ठीक है, कि ये ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए, तो यूनिट नंबर सात का क्वेश्चन आपके सामने आ गया, ठीक है। हाँ, तो नेक्स्ट यूनिट हम लोग बात करेंगे यूनिट नंबर छः, जिसको हम लोग कहते हैं सेमीकंडक्टर। जो आप देखिएगा यूनिट नंबर जो छः है वो सेमीकंडक्टर है। तो चलिए इस वीडियो में इतने ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। Thank you, thank you very much.